हेलो फ्रेंस यह सेंसी वेरिया प्लांट बहुत ही सुन्दर और अद्भुद है आज मैं इसी की केयर टिप्स के बारे में बात करूंगी कि किस तरह से आप एक प्लांट के साथ बहुत सारे प्लांट बना सकते हैं और यह मैंने एक ही प्लांट के साथ यह में प्लांट है इसक सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि इसमें ओबर वाटरिंग नहीं होनी चाहिए पानी तब ही देए जब हलका सा सूख जाए और यह सेमी सेड एरिया में रखना है डायरेक्ट सनलाइट से इसका कलर फेड हो जाता है और अगर हम बात करें इसकी प्रॉप ग्रेशन की तो हम इसकी लीप्स के साथ इसकी प्रॉप ग्रेशन करते हैं तो इसमें यह वेरीकेसन और यह जो एकर्डॉब कर सक्ते हैं हम बात करेंगे इसकी soil की तो soil में हमने रख नहीं है 50% sand और उसके बाद में normal garden soil और थोड़ा सा fertilizer और इसे बहुत ज्यादा fertilizer की need नहीं होती बस ध्यान रखना है इसकी watering का अगर over watering होती है तो इसके leaves का इसके गंबले में well drainage system होना चाहिए पानी जब भी आप डालें तो पूरा क पूरा पानी एक बार में बाहर निकल जाए तो उससे plant को moisture मेलेगा लेकिन उसकी roots खराब नहीं होंगी और यह बहुत सुन्दर plant है pollution free करता है आपके घर को और आप indoor भी से बहुत कम maintenance में ओगा सकते हैं एक plant से धेर सारे plant इसे leaves के साथ propagate करने का सबसे आसान तरीका है कि कुछ इस दिनों के लिए इसे पानी में डाल के रख दीजिए और यह देखिए इसमें कितनी प्यारी roots डवलब हो गई हैं और अब आप इन्हें गंबले में लगा सकते हैं जिससे बहुत जल्दी यहां से एक baby plant निकल कर आएगा और जिसका color एकदम dark green होगा, verification उस पे नहीं होगा और अगर आप लगाना चाहते हैं इन्हें मिट्टी में तो इस तरह से एक leaf की दो cutting करके आप लगा सकते हैं और यह देखिए इसमें भी roots सानी श्ट्राइट हो गई हैं यह भी बहुत अच्छा तरीका है इन्हें उगाने का और बहुत जल्दी ही इन्हें roots आ जाती हैं और यह season है अगर आपने अभी तक नहीं लगाई हैं तो इनकी cuttings भी लगा लीजिए और इन्हें report भी कर लीजिए बहुत सुन्दर plant है आप इन plants को इस तरह से भी लगा के रख सकते हैं और बोंसाई के नीचे तो बहुत सुन्दर लगते हैं और यह water indicator का भी काम करते हैं जब इ मेरे पास यह plant multiply भी जल्दी हो जाते हैं और कैसा लगा आपको मेरा वीडियो बताइएगा जरूर अगर अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक कीजिए चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लीजिए थेंक यू यह कुछ प्लांट को यह कुछ लीप्स को मैं इ इसमें भी मैंने 50% नौर्मल सॉयल और 50% ली है सेंड और इसके साथ बहुत जल्दी अपनी रूट छोड़ देंगे और जिससे नए बेबी प्लांट तियार हो जाएंगे